Much safer plan.
And the nurse did him.
तो हेलो दोस्तों, welcome to horrorland. आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाला हूँ उस मूवी का नाम है pernicious. ये मूवी 2014 की एक horrorthriller movie है जिसके IMDb तो 4 आउट ऑफ 10 स्टार है, लेकिन इस मूवी की स्टोरी बहुत ही अच्छी है जो कि इंडोनेशिया में बनी मूवी है, जिसमें काला जादू, स्लैशर और घोस्ट ये तीनों आपको देखने को मिलेगा। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और चलते हैं सीधा मूवी की ओर। तो इस मूवी की कहानी शुरू होती है वनीदा नाम की एक लड़की से, जो कि एक आदमी और एक छोटी बच्ची के ब्लड को एक गोल्ड के टुकड़े में डाल रही थी और वो लड़की और वो आदमी एक चेयर पर बंधे हुए थे। फिर वनीदा उन दोनों के खून से एक कपड़े के ऊपर कोई डेमोनिक सिंबल बनाती है और उसके बाद में कोई आदमी उन दोनों का गला काटकर उन दोनों को जान से मार डालता है। सीन कट होता है और कहानी अब कुछ सालों के बाद से शुरू होती है, जहाँ पर हम तीन लड़कियों को थाईलैंड में आते हुए देखते हैं, जिनका नाम एलेक्स, जूलिया और रेचल था। उन तीनों ने वहाँ पर एक घर को रेंट पर लिया हुआ था और यहाँ पर वे लोग स्कूल के बच्चों को इंग्लिश सिखाने के लिए आए हुए थे और उनको कुछ दिनों के बाद से अपनी जॉब को ज्वाइन करना था, लेकिन थोड़ा ट्रैवल करने के लिए उनके पास में बहुत टाइम था। फिर उनके घर के पास में एक व्लैड नाम का बूढ़ा आदमी रहता था, जो कि उनको अजीब तरीके से देख रहा था। तीनों फिर घर के अंदर जाती है और घर को देखकर वे लोग बहुत ही ज़्यादा खुश थे, क्योंकि वो घर बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। फिर घर के सामानों को देखते हुए उनको वहाँ पर एक अजीब सी गोल्ड की मूर्ति दिखाई देती है और खून लगे हुए एक कपड़े से वो मूर्ति ढकी हुई थी, लेकिन कोई भी उस कपड़े के ब्लड पर ध्यान नहीं देता है। वो मूर्ति गोल्ड की थी और एंटिक थी, तो इसलिए वे लोग उसे हाथ नहीं लगाते हैं, क्योंकि अगर उस मूर्ति को कुछ होता तो उसके लिए वे लोग ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। फिर रात को सभी लड़कियां अपने अपने रूम में थी, लेकिन यहाँ पर हम उस मूर्ति को अजीब तरीके से ग्लो करते हुए देखते हैं। फिर अगली सुबह लड़कियां मार्केट की तरफ जाने की सोचती है, क्योंकि घर में कोई भी खाने का सामान नहीं था, और तभी उनको डोर की तरफ से कोई आवाज़ सुनाई देती है। लड़कियां डोर की तरफ जाती है तो वहाँ पर व्लैड खड़ा हुआ था, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोल रहा था, बस उन सबको देखे जा रहा था। कुछ देर के बाद में व्लैड का बेटा टैन वहाँ पर आकर व्लैड को वहाँ से ले जाता है और लड़कियों को भी वो व्लैड की तरफ से माफ़ी मांगता है। फिर तीनों लड़कियाँ मार्केट जाकर कुछ शॉपिंग करती है और रात के टाइम क्लब जाने का डिसाइड करती है, लेकिन वहाँ पर कुछ लड़के बहुत देर से उनका पीछा कर रहे थे, जिनको जूलिया वहाँ से गाली देकर भगा देती है। अब प्लान के हिसाब से तीनों लड़कियाँ रात को क्लब में जाती है और वहाँ पर बहुत ही इंजॉय करती है, लेकिन क्लब में बेरन नाम का एक लड़का रेचल के पास में आकर उससे जबरदस्ती फ्लर्ट कर रहा था, लेकिन रेचल उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाती है और उसे खुद से दूर रहने को कहती है। लेकिन जब वो तीनों ब्रायन के फ्रेंड को देखते हैं तो ये वही लड़के थे जो कि मार्केट में उनका पीछा कर रहे थे, जिनका नाम था रॉन और कॉलिन। फिर रेचल और एलेक्स के मना करने के बाद भी जूलिया उन लड़कों से बातें करने जाती है और उनको उनके साथ में टाइम स्पेंड करने के लिए बुलाती है। पहले तो रेचल और एलेक्स इस बात के लिए राजी नहीं थे, लेकिन जूलिया की जिद के आगे उनको मानना पड़ता है। अब क्लब में कुछ टाइम स्पेंड करने के बाद में लड़कियां उन लड़कों को अपने घर लेकर आती है। जूलिया और एलेक्स तो रॉन और क्लाइन के साथ में मेकआउट कर रही थी, लेकिन रेचल ब्रायन से दूर ही रहती थी क्योंकि रेचल का एक बॉयफ्रेंड था। अब बातों ही बातों में रेचल उस गोल्ड की मूर्ति को टच कर देती है। फिर उसके बाद में सभी लोग ड्रिंक करने लगते हैं और दूसरे रूम में चले जाते हैं। सीन कट होता है और अब कहानी कुछ टाइम के बाद से शुरू होती है, जहाँ पर हम तीनों लड़कों को चेयर और बेड पर बंधा हुआ देखते हैं और ये तीनों लड़कियां उन्हें टॉर्चर कर रही थी और इन लड़कियों का बिहेवियर भी अजीब दिख रहा था। रेचल एक चाकू से बैरन के लेग पर वार करती है, फिर वो एक एक करके बैरन के नेल को उखाड़ने लगती है। फिर उसके बाद वो उसकी जीवान भी काट डालती है और अब वो एक एक करके उसके सभी दांतों को भी निकालने वाली थी और आखिर में बैरन का गला काटकर उस जान से मार दिया जाता है। एलेक्स ने भी एक चाकू से रॉन का पेट काट दिया था। फिर वो रॉन के सीने पर चाकू घुसाकर उसे जान से मार डालती है और जूलिया ने तो कॉलिन की आंख एक चाकू से निकालकर उसे ही खिला दी थी। फिर उसके सीने में चाकू घुसाकर उसे भी जान से मार दिया था। यहाँ पर अब तीनों लड़कियां उन लड़कों को मारकर उनके खून से नहा रही थी। लेकिन सबसे अजीब बात तो ये थी कि ये उनका एक सपना था और तीनों लड़कियों को एक ही सपना आया था, तो इसलिए उन लोगों को ये बात बहुत ही अजीब लगती है। लेकिन उन लोगों को लगता है कि लड़कों ने उनको ड्रग पिलाया होगा, तो इसलिए उन लोगों को अजीब अजीब सपने आ रहे थे और कल रात का कोई भी इंसिडेंट उन्हें याद नहीं था। तभी वो तीनों नोटिस करते हैं कि घर से गोल्ड की मूर्ति, उनका पासपोर्ट और पैसे, उसके साथ साथ उनका सारा सामान भी गायब है। और अब लड़कियां उन लड़कों को चोर समझ लेती है। सबसे पहले तो रेचल मकान मालिक को उस गोल्ड की मूर्ति चोरी होने के बारे में बताती है, लेकिन घर के मालिक के मुताबिक घर में तो कोई गोल्ड की मूर्ति कभी थी ही नहीं, तो ये बात भी उन्हें अजीब लगती है। फिर उसके बाद तीनों लड़कियां मार्केट के लिए निकल जाती है उस गोल्ड की मूर्ति को ढूंढने के लिए, क्योंकि अगर मूर्ति उनको मिल गई तो उनका बाकी सामान भी मिल जाएगा और उन चोरों को भी वे लोग पकड़ लेंगे। वे लोग मार्केट के एक एंटिक शॉप पर जाते हैं और जूलिया उस शॉप के ओनर से उस गोल्ड की मूर्ति के बारे में पूछती है। शॉप पर एक बच्ची बैठी हुई थी जिसे जूलिया ओनर को दिखाकर ये बोलती है कि उनकी गोल्ड की मूर्ति इस बच्चे के हाइट की थी, लेकिन जब शॉप ओनर उस तरफ देखता है तो वहाँ पर कोई बच्ची थी ही नहीं, तो इसलिए शॉप ओनर जूलिया को शॉप से निकाल देता है। अब शॉप के बाहर जूलिया को वही बच्ची फिर से दिखाई देती है जो उसे अपने पीछे चलने को कहती है। जूलिया को उस लड़की का पीछा करता देखकर एलेक्स, रेचल वे दोनों भी उस बच्ची का पीछा करती है।
जिसके बाद में वे लोग सिटी से कुछ दूर जंगल में बने एक घर में आते हैं। फिर बच्ची के कहने पर वे लड़कियां उस घर के अंदर चली जाती है, जहां पर सैमन नाम की एक लड़की उन्हें मिल जाती है जो कि जादू टोना करने वाली औरत थी। सैमरन को लड़कियां उस गोल्ड मूर्ति के बारे में पूछती है, तब वो लेडी उनको उसी मूर्ति की फोटो दिखाकर बोलती है कि उस मूर्ति को एक कुमारी नाम की बच्चे का सेक्रीफाइस देकर बनाया गया था और वो मूर्ति खून की प्यासी है, तो इसीलिए उनको उस मूर्ति से दूर रहना चाहिए। उस लेडी के मुताबिक उस मूर्ति पर कुमारी का साया है, वो उन लोगों को भी पजेस कर सकती है, तो इसलिए कुमारी की पोजीशन से बचने के लिए सिमरन उनको एक लॉकेट देती है और उस लॉकेट से कुमारी उनको पजेस नहीं कर पाएगी। ऊपर से उनको सिमरन से पता चलता है कि जिस बच्चे को फॉलो करके वे लोग उसके पास में आए हैं वो बच्ची ही कुमारी है, जो उनके टच करने से गोल्ड की मूर्ति से बाहर आ गई और अब वो एक घोस्ट बन गई है। लड़कियां जब बाहर देखती है तो उस टाइम पर वो बच्ची वहां से गायब हो चुकी थी और उस घर से बाहर आने के बाद एलेक्स वो लॉकेट पानी में फेंक देती है, लेकिन जूलिया और रेचल उस लॉकेट को पहन लेती है। अब घर आने के बाद में रेचल अपने बॉयफ्रेंड हैरी को कॉल करके ये सारी बातें बताती है और हैरी तब कुमारी के बारे में रिसर्च करके सब कुछ पता लगाने लगता है। हैरी से उनको पता चलता है कि उस बच्चे का नाम ही कुमारी था, जिसे किसी ने डेविल के लिए सेक्रीफाइस किया था और उसके बाद कुमारी के ब्लड को उस गोल्ड के पीस में डाला गया और कुमारी की डेड बॉडी को गोल्ड मूर्ति में बदल दिया गया था। लोग सोचते थे कि ऐसा सेक्रीफाइस उनके लिए गुड लक लेकर आएगा और कुमारी उनकी फैमिली को भी प्रोटेक्ट करेगी। इस तरह थाईलैंड में कई ब्लैक मैजिक करने वाले लोगों ने ऐसे ही बच्चों का सेक्रीफाइस देकर उनको गोल्ड की मूर्ति बनाकर उन गोल्ड मूर्तियों को ब्लैक मार्केट में बेच दिया। यहाँ पर हैरी उनको और कुछ बता पाता उससे पहले ही हैरी का कॉल कट हो जाता है और इसलिए रेचल अगले दिन हाउसिंग ऑफिस में जाकर उनका घर चेंज करने के बारे में सोचती है। फिर रात को एलेक्स जब अपने रूम में थी तो उसकी अलमारी का डोर अपने आप खुल जाता है, जिसके अंदर देखने के लिए एलेक्स फ़ोन का फ्लैशलाइट ऑन करती है, लेकिन वो फ़ोन नहीं चलता है, तो इसलिए एलेक्स सोने का ट्राई करती है, लेकिन बार बार उसे अजीब अजीब आवाज़ें सुनाई देती है। तभी वो कुमारी को उसके गोल्ड वाले रूप में देखती है जो कि उसी की तरफ आ रही थी और डर के मारे एलेक्स आंख बंद करके सोने का ट्राई करती है, लेकिन वो ऐसा फील करती है कि जैसे कि कुमारी उसके बेड पर ही हो। फिर कुछ देर के बाद में एलेक्स को अपने कंबल के अंदर कुमारी दिखाई देती है और डर के मारे एलेक्स अपने रूम से बाहर भागती है। यहाँ पर रेचल जब बाथरूम में थी तो उसे भी ऐसा फील हो रहा था जैसे कि कुमारी उसके भी आसपास हो, जिससे रेचल भी बहुत ज़्यादा डर चुकी थी। रेचल बाथरूम से बाहर निकलना चाहती थी, लेकिन बाथरूम का डोर खुल ही नहीं रहा था और किसी तरह रेचल बाथरूम से बाहर निकलती है। जूलिया को भी अपने रूम में खून लगे कपड़े दिखाई देते हैं, तो इसलिए वो भी अपने रूम से निकलकर रेचल और एलेक्स के पास में आती है। रेचल अब उस घर से निकलना चाहती थी, लेकिन अगले दिन वो तीनों सैमन के पास में जाने का सोचती है ताकि बाद में जाकर उनको कुमारी से कोई प्रॉब्लम ना हो, और रात को वे सभी एक साथ ही सो जाते हैं। इधर सैमरन जब अपने घर में काम कर रही थी तो कोई एक लड़की आकर उसे जान से मार डालती है और उस लड़की ने एक पत्थर से सैमरन का सर पूरी तरीके से तोड़ दिया था। लेकिन यहाँ पर हम देख पाते हैं कि सैमरन उस लड़की को जानती थी। फिर अगली सुबह लड़के जब नींद से उठती है तो उनको घर के बाहर से घर के अंदर तक कीचड़ लगे पैरों के निशान दिखाई देते हैं और ये देखकर रेचल और जूलिया तो शॉक्ड में थी, लेकिन एलेक्स बिल्कुल नॉर्मल थी, वो इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती है। फिर कुछ देर बाद तीनों लड़कियां सैमरन के घर पर जाती है, लेकिन उनको वहाँ पर सैमरन या फिर उसकी डेड बॉडी कहीं नहीं दिखाई देती है, तो इसलिए तीनों घर पर वापस चली आती है। जब वे घर आती है तो उनके घर पर वही बूढ़ा आदमी व्लैड बैठा हुआ था जिसके हाथ में एक ताबीज़ था और तभी टैन उसे लेने आ जाता है। टैन से उन्हें पता चलता है कि इस घर में पहले रहने वाली फैमिली को व्लैड जानता था, तो इसलिए वो बार बार इस घर में आ जाया करता है। फिर व्लैड जाने से पहले तीनों लड़कियों को इशारों में कुछ कहता है और तो वो जान जाती है कि व्लैड को कुछ ना कुछ कुमारी या फिर इस घर के बारे में पता है, इसलिए तीनों व्लैड के घर में जाती है ताकि वो पूरा सच पता लगा सके। पहले तो टैन ये नहीं चाहता था कि लड़कियां व्लैड से मिले, लेकिन व्लैड उन लड़कियों से बात करना चाहता था, तो इसलिए टैन को इसके लिए अलाउ करना पड़ता है। उस बूढ़े आदमी को इंग्लिश नहीं आती थी, तो इसलिए टैन उनको सारी बातें ट्रांसलेट करता है। व्लैड उनको बताता है कि घर में उसका छोटा भाई सांग अपनी वाइफ शेन और अपनी बेटी कुमारी के साथ में रहता था। फिर कुछ टाइम के बाद में शेन एक बेबी बॉय के साथ में प्रेग्नेंट होती है और उन लोगों को हमेशा से ही एक बेबी बॉय चाहिए था, लेकिन कुछ दिनों बाद ही शेन बीमार पड़ जाती है और कोई भी डॉक्टर उसे ठीक नहीं कर पा रहा था, तो इसलिए सैंग अपनी वाइफ अपने होने वाले बेटे को बचाने के लिए ब्लैक मैजिक का सहारा लेने का सोचता है और उसके बाद में वो वनीडा नाम की एक विच के पास में जाता है। वनीडा सैंग को बताती है कि उसकी वाइफ और होने वाले बच्चे की लाइफ बच सकती है अगर सेम ब्लड लाइन के दो लोग डेविल को अपना सेक्रीफाइस दे दें। तब सैंग को समझ में आता है कि अपनी वाइफ और होने वाले बच्चे को जिंदा रखने के लिए उसे खुद और अपनी बेटी कुमारी का सेक्रीफाइस देना होगा। लेकिन सैंग अपनी बेटी कुमारी को मारना नहीं चाहता था, तो इसलिए वनीदा सैंग को कुमारी की स्पिरिट को जिंदा रखने के लिए एक रिचुअल के बारे में बताती है। उस रिचुअल के हिसाब से अगर कुमारी का सेक्रीफाइस देकर उसका ब्लड एक गोल्ड में डाल दिया जाए तो कुमारी की स्पिरिट एक गोल्ड की मूर्ति में कैद हो जाएगी और उसका घोस्ट उनकी फैमिली को हमेशा प्रोटेक्ट करता रहेगा। सैंग इस बात के लिए मान जाता है और शेन उसे ऐसा करने से मना करती है, लेकिन सैंग किसी की भी बात नहीं सुनता है। फिर रिचुअल पूरा करने के लिए सैंग व्लैड की हेल्प मांगता है, जिसके बाद में व्लैड कुमारी और सैंग को डेविल के लिए सेक्रीफाइस कर देता है। फिर दूसरा रिचुअल करके कुमारी की स्पिरिट को एक गोल्ड की मूर्ति में बदल दिया जाता है और ये सीन मूवी का स्टार्टिंग सीन ही था, लेकिन इन रिचुअल का कोई भी फायदा नहीं होता है। अपने पति और बेटे को खोकर शेन भी लेती है। अब कुमारी के पास प्रोटेक्ट करने के लिए उसकी कोई फैमिली नहीं थी और उस रिचुअल का असली पर्पस ही फेल हो चुका था।
तो इसलिए अब कुमारी का घोस्ट कुछ भी बुरा कर सकता था। तब वनीदा वही लॉकेट बनाकर व्लैड को देती है ताकि कुमारी उसे कोई भी हार्म नहीं कर सके। कुमारी को रोकने का कोई रास्ता नहीं था, तो इसलिए उन लड़कियों को प्रोटेक्ट करने के लिए व्लैड वही लॉकेट उन्हें दे देता है। हम यहाँ पर एलेक्स के बिहेवियर को भी नोटिस करते हैं जो कि कुछ अलग लग रहा था। अब घर के अंदर आने के बाद में एलेक्स फैमिली की मौत का इल्ज़ाम व्लैड पर लगा रही थी और एलेक्स कुछ ज़्यादा ही गुस्सा कर रही थी। उसी गुस्से में एलेक्स वो लॉकेट जला देती है और उस पर नमक भी डालती है। फिर जूलिया के पूछने पर एलेक्स बताती है कि उसने नमक को डालते हुए कुछ रिचुअल को टीवी पर देखा था। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कुमारी के घोस्ट ने टेन को पजेस कर लिया था और यहाँ पर हमें इस मूवी का असली राज पता चलता है। असल में व्लैड ने असली बात उन लड़कियों से छुपाई थी। उस समय सेंग ने ब्लड लाइन के दो सेक्रीफाइस करने के लिए व्लैड से मदद मांगी थी, लेकिन व्लैड ने खुद को सेक्रीफाइस करने से मना कर दिया था। तब मजबूरी में कुमारी को मरना पड़ा था। अगर व्लैड खुद को सेक्रीफाइस करता तो कुमारी के साथ में शैन और उसका बच्चा भी मारा नहीं जाता। ये सभी बात बताकर कुमारी व्लैड के सामने ही उसके बेटे टेन का गला कट करके उसे जान से मार डालती है। फिर इधर व्लैड की आवाज़ सुनकर तीनों लड़कियां उसके घर आती है और वहाँ पर वो टेन की डेड बॉडी को देखते हैं, जिसे देखकर एलेक्स व्लैड से झगड़ा करने लगती है। तब गलती से व्लैड एक टूल पर गिर जाता है और सर पर चोट लगने की वजह से वो भी मारा जाता है। रेचल और जूलिया इन सबसे बहुत ही ज़्यादा डर चुकी थी क्योंकि अब पुलिस का शक उन लोगों पर ही जाने वाला था। सबसे पहले वे लोग अपने घर पर वापस आते हैं और यहाँ पर एलेक्स को इन सब मर्डर से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, लेकिन जूलिया और रेचल उस कंट्री को छोड़कर निकलने के लिए अपना सामान पैक करने लगी थी। तभी उनको बेसमेंट से एलेक्स की आवाज़ सुनाई देती है। दोनों फिर बेसमेंट के अंदर जाते हैं जहाँ पर उनको बहुत ही गंदी स्मेल आ रही थी। वो देखते हैं कि बेसमेंट के अंदर बैरन, रॉन और कोलिन की डेड बॉडी पड़ी हुई थी, जिनको उन्हीं लोगों ने मारा था, और वहीं पर उनको गोल्ड की मूर्ति और उनका सामान भी दिखता है। अब धीरे धीरे जूलिया और रेचल को उस रात की बात याद आने लगती है कि उस रात को उन लोगों ने ही उन लड़कों को मारा था और उनके ब्लड से वे लोग नहाए थे और बेड के नीचे ही वो ब्लड लगा कपड़ा भी जूलिया ने ही रखा था। यहाँ पर हमें यह भी पता चलता है कि एलेक्स को कुमारी ने पजेस कर लिया है, तो इसीलिए एलेक्स का बिहेवियर अलग था। एलेक्स ने सैमरन का दिया हुआ लॉकेट नहीं पहना हुआ था, तो इसलिए कुमारी उसे पजेस कर पाई। उसने व्लेड का दिया हुआ लॉकेट भी जला दिया था ताकि उसको कोई भी चीज़ रोक नहीं पाए। सैमन को मारने वाली भी एलेक्स ही थी ताकि जूलिया और रेचल की कोई मदद न कर सके। सैमन को मारकर घर आते टाइम वो कीचड़ एलेक्स के पैरों में लग गया था, तो इसलिए घर में उनको कीचड़ दिखाई दिया। और उसके बाद में एलेक्स जूलिया और रेचल के सर पर वार करके उनको बेहोश कर देती है। फिर कुछ देर के बाद में जब उनको होश आता है तो दोनों एक चेयर से बंधी हुई थी। एलेक्स खुद के होश में नहीं थी और ना ही जूलिया और रेचल की कोई बात सुन रही थी। फिर उसके बाद एलेक्स एक चाकू से रेचल का गला काट कर उसका ब्लड एक बॉल में डालती है और रेचल अब मर चुकी थी। कुमारी को रोकने के लिए जूलिया उसका नाम लेती है और कुछ देर के लिए कुमारी रुक जाती है, लेकिन वो जूलिया की जबान काट देती है और उसके बाद में उसका भी गला काट कर उसके ब्लड को उसी बॉल में जमा कर लेती है।
क्योंकि कुमारी को वो सब चाहिए था जो इन तीनों लड़कियों के पास में था। लेकिन किसी के लाइफ को जिंदा रखने के लिए लोगों ने उसे ही मार डाला था और उसी जेलेसी में कुमारी ने जूलिया और रेचल को मार दिया। फिर उसके बाद में उसके ब्लड को एलेक्स पी जाती है। सीन कट होता है और अगले दिन एलेक्स रेचल के बॉयफ्रेंड हैरी को वहाँ पर बुला लेती है। मतलब कि अब एलेक्स की बॉडी का यूज़ करके कुमारी सभी लोगों को मारने वाली थी और अब एलेक्स की बॉडी को पजेस करके कुमारी अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करने वाली थी। और इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने मूवी में देखा कि तीन लड़कियाँ थाईलैंड में आई थी, लेकिन उन्हें यहाँ की डार्क साइड नहीं पता थी। जिस घर में वे तीनों लड़कियाँ रह रही थी वहाँ पर असल में कुछ साल पहले एक सेक्रीफाइस दिया गया था, एक बच्ची का सेक्रीफाइस। सेंग ने अपने होने वाले बच्चे को बचाने के लिए ब्लैक मैजिक का सहारा लिया, जिसमें उसे अपनी ब्लड लाइन के दो लोगों को मारना था, तो इसलिए उसने खुद की और अपनी बेटी कुमारी की जान ली। वो अपनी बेटी कुमारी को मारना तो नहीं चाहता था, तो इसलिए वो रिचुअल के जरिए उसे एक गोल्ड की मूर्ति में जिंदा रखने वाला था। लेकिन सेक्रीफाइस देने के बाद में भी सेंग का बेबी मर चुका था, तो इसलिए सेन की वाइफ ने भी सुसाइड किया। जब ये तीनों लड़कियां यहाँ पर आई तो इन तीनों लड़कियों ने कुमारी को आज़ाद कर दिया और वो अब एलेक्स की बॉडी को पजेस करके अपना बदला ले रही थी। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये मूवी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आपको भी मूवी देखना है तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, मैं वहाँ पर बहुत सारी मूवीज़ डालता रहता हूँ। तो अब मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में।